हेलो फ्रेंब्स तो फाइली जो एपल ने लाउंच करती हैं लेटेस्ट वेस अपने सारे प्रोड़क के लिए बहुत ही कमाल के जैसे कि आपके आपको iOS, iPad OS, TV OS, Watch OS, Mac OS, ये सारे OS, Nano OS हर प्रोड़क के लिए लाउंच होगे हैं बहुत ही कमाल के अपडेट आया है तो आज के बढ़ेट में आप आपसे बात करने वाला हूँ iOS 14 के बारे में और सची मेरे बहुत ही कमाल का लगा मैंने अब अपडेट मेरे को वभूत इवेट तो वीडेओ में बढ़ते हैं आप लाइब्रेरी की जहां पर पहले जब एप वोगर यूज़ करते थे तो बहुत सारे slides maintain करना पड़ता था जहां बहुत सारे app यूज़ करते थे या फिर आप परसनली जो एक group create करते थे जहां पर social networking होता था या फिर shopping होता था आप खुद को create करना पड़ता था personally बट अब आप जो ऐसा काम आपको कुछ भी निकना पड़ेगा सारा काम apple आपके लिए खुद बखुद कर देगा जहां पर जो है last जब स्क्रॉल करेंगे तो वहां पर हमें app library देखने मिलेगा जैसे कि आप सामने देख रहे हैं वो जो है personally आपका सब कुछ grouping automatic कर देगा उसके category के एकॉर्डिंग की वो shopping app है या फिर social media app है या फिर networking app है क्या क्या है तो वो जो है personally अपने आप ही ग्रूपिंग कर देगा तो आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा तो widgets का जो अपडेट आ है वो बहुत ही कमाल का है पहली बात जो widgets का पूरा slide था वो हमें बिल्कुल pattern ही change हो गया है बात करते हैं और भी इसके other feature की कि आप जो है widgets में देख सकते हैं अदग-दग features होता है जैसकि आपका हो गया weather, stock, exchange, timing वगरा, timer वगरा मतलब यह सारे होते ह तो इस widgets को जो है आप अपने home screen पे भी ला सकते है तो यह बहुत ही कमाल का प्डेट है कि आप जो सामने देख सकते हैं आप widgets को Stuart पे बहुत ही दिसके अपको विजट के साथ में भी बहुत ही एजी और कन्मिनेगे देखनी को मिल जाता है बात करते हैं अगले अप्ग्रेट की तो वो आ जाता है हमारा पिक्चर इन पिक्चर को लेकर और यह अप्ग्रेड मेरे को personally बहुत ही जादा जरूरी था मेरे को बहुत ज़्यादा problem होता था मैं कभी भी YouTube वीडियो देखता था या कोई वीडियो देखता था तो अगर कोई work मेरे को होता था बट मैं चाहता था कि वही वो जो वीडियो प्ले हो रहा है वो भी मैं देखू तो वो मैं नहीं कर पाता था तो इस feature से आप वो सब कुछ कर पाएंगे कि आप पिक्चर इन पिक्चर मतलब उस वीडियो को आप अपने फोन में छोटा सा स्क्रीन कट आउट हो जाएगा वहाँ पे आप देख पाएंगे साथ ही background में आप अपने work भी कर पाएंगे आप जैसे सामने स्क्रीन पर But इसली आप आप यज वरक भी कर पाएंगे सारे और साथ ही आप वीडियो भी देख सोकते हैं और साथ ही एक और feature कि आप अगर वीडियो नहीं देखना चाहतें सिर्फ sopr camonze चाहतें और अदर गक करना चाहतें तो वो चीज़ भी आप कर पाएंगे, आपको जो जो स्लाइट कर देना होगा, लेफ्ट की तरफ आप इसली जो है, वो वीडियो हाइड हो जाएगा, और साउंड आपको प्ले होता हुआ, सुनाई देगा, तो ये फीचर्स बहुत ही कमाल का अपग्रेट था, और ये सच में बहुत ही जादा जरूरी भी था, iOS में, Apple में बहुत ही जादा जरूरी था, अगला अपडेट है, वो है सीरी को लेकर, सीरी में बहुत सारे अपडेट दिखने मिल गया है, बट जब भी आप सीरी को एक्सेस करना चाते थे, तो आपका पूरा स्क्रीन, पूरा डिस्प्ले यूज होता था, iOS में, कि जो है, क्या आप सीरी से बोलना चाते, बट अब ऐसा नहीं होगा, अब जो अपडेटा है, उसमें जब आप सीरी को कुछ भी बोलेंगे, तो बस आपका नीचे से जरा सा सीरी का जो लोगो है, वो बस पॉप अप होगा, और आपका जो वर्क, जो के रिपलाई भी हमें देखने को मिल गया, तो बहुत ही अच्छा अपग्रेट में सीरी को देखने को मिल गया है, और साथ ही एपल ने एक एप भी लॉंच किया है, जो इसका नाम है, ट्रांसलेट एप, जहां पर आप कुछ 11 लैंग्वेज में आप कर पाएंगे, जैसे कि कन्वेशेशन करने में आपको बहुत ही जादा कन्वीनेंट हो जाएगा, तो टांसलेटर एप भी जो था, वो बहुत ही कमाल का अपडेट निकल का है, अगला जो अपडेट है, वो है लेकर मैसेज एप को, तो मैसेज एप में क्या होता था कि जब बहुत सारे लोग होते ह और बहुत सारा दिक्कत होता है कि आपको ढूना पड़ता है कि मैं किसे conversation किया या उसका नाम ढूना पड़ता है तो बहुत जादा इस्ट्रॉल करना पड़ता है जो long-long conversation करते हैं, बट इसके थुरू अब आप जो है नहीं करना पड़ेगा, इतना परिशान नहीं होना बाकी अधर कमेंट नीचे रहते हैं, बट जो पिन कमेंट होता है, वो हमेशा एकदम टॉप पे रहता है, तो बस सेम उसी तरही से वक करता है, कि जैसी आप जो पिन करेंगे, तो वो आपका एकदम टॉप में मैसेज रहेगा, एवरी टाइम भले वो चार दिन पुराना हो, हमेशा वो मैसेज आपके टॉप पे ही रहेगा, तो यह बहुत ही ज़ारा कन्विंटेंट कि आप जो है, इसली जो है मैसेज को, मतलब मैसेज में किसी भी पर्टिक्लर मैसेज को एकसेस कर पाएंगे, साथ ही अगला अपडेट है, वो है फेस मास को लेकर, तो इस बार एप तो यह बहुत ही ज़ारा का अपडेट है, इसली आप जो है फीचर्ज को उज़ कर पाएंगे, अप ये जो है एक जो लेटेस्ट रेंडिंग चला है, वो है कि मास्क वाला तो इमास्क वाला भी इपडेट देखने मिल गया, जो इमॉजीज है, एनिमॉजीज बोलते है या आफ इमजे बोल दे हैं यह इन को दो है ये देखने को सब्लिए है! वो है maps को लेकर तो maps में बहुत ही जादा अप्ग्रेड आ गया है location वगर को लेकर add-ons भी हो गया बहुत ही अच्छे location एड़ हो चुके है और वहाँ पर आप detail में भी check कर पाएंगे कि क्या क्या हमें location में क्या क्या चीज़े हमें देखने को मिलेगी तो इससे रखा बहुत ही अच्छा अप्ग्रेड दिनी मिल गया apple के maps वाले app में तो बहुत ही कमाल का है अब जो अगला अप्ग्रेड मैं बताने वाला हूँ वो सच में mind blowing था मतलब मैं देखके दंग रह गया कि ऐसा भी हो सकता है car play को लेकर अप्ग्रेड आया प्ग्रेड आउनलोग कर पायएंगे और अपने फोन से ही जो है car को start भी कर पायएंगे तो जी आप सोच रहेंगे चाभी की कोई जरुरत नहीं जी हाँ आपको चाभी की कोई भी जरुरत नहीं पड़ेगी भले वो घर पे पढ़ियो तो चाहे वो कहीं पे भी पड़ी हो, चाहा भी की आपको जरुवत ही नहीं पड़ेगी, बट ये सभी cars में available नहीं है, अभी तक जो है, Apple ने दो ही company से tie-up किया है, further और भी upgrade आएंगे, एक तो हमारा BMW है, दूसरा हमारा Ford तो इन दोनों से tie-up किया है, और BMW की अभी latest जो car 2021 में आने वाली, उसमें हम यह सब features देखने को मिलेंगे, चहां पे आप अपने phone से easily अपने car को unlock कर पाएंगे, और साथ ही Apple ने ये भी कहा है कि कोसिस मेरी ये रहेगी कि आपको अपने pocket से भी phone नहीं निकालना पड़ेगा, in future, कि आप जो अपने pocket में phone रखे रखे ही, जो है car को भी unlock कर पाएंगे, और साथ ही car को start भी कर पाएंगे, तो ये बहुत ही कमाल का upgrade मेरे को Apple की तर से लगा, बहुत ही अच्छा upgrade iOS 14 में, अगला जो upgrade है, वो है app store को लेकर, बहुत ही कमाल का app store में बहुत सारे icons different types से हो चुके हैं, बट अब हमें एक और upgrade देखने को मिल गया है, जैसे कि आप कहीं पर भी nearby wifi type की shop में जाते हैं, जहां पर उनके apps होते हैं, बट आपको पता नहीं होता, तो वहाँ जब आप जाएंगे, तो wifi type से कुछ scanning वगर होगी, जिसे आपको एक app clips pop up हो जाएगी नीचे की तरफ से, जहां आपको बताएगा कि ये apps हैं, और अगर app clips चल जाएगी, आपके recently use में, वहाँ से अगर आप चाहेंगे, तो आप पूरा detail, पूरा ही app complete download कर पाएंगे, तो वह बहुत ही कमाल का feature लगा, कि आप instant एक app clip pop up हो जाएगी, जितना यूज करना होगा, आप यूज कर पाएंगे, बाकी वह अपने आप remove हो जाता है, तो य किसी ने ध्यान दिया होगा कि नहीं, क्योंकि जो iOS वाले update में नहीं बतायता, आगे जलके आगे वाले event में पूरा complete उसके बाद ये बताया कि ये features भी हमें iOS 14 में देखने मिलेगा, जो कि ये call वाला features, तो call वाले features में क्या में देखने मिलेगा, जैसे ही आप कोई भी काम कर रहे होंगे, आपको एक pop-up आजाता है, जैसे कि Android वगर में देखने मिलता है, कि आपको pop-up देखने मिलेगा, बस अब उसी तरह ही जो हमें iOS में भी pop-up देखने को मिलेगा, जहां से उपर से pop-up होगा notification की तरह, और वहां आपको decision लेना होगा, कि आपको accept करना है, या फिर decline करना है, या फिर cut कर देना है, कुछ भी करना हो, तो वहां आपको pop-up आजागा, कि आपका current work चलना है, वो डिश्टर नहीं होता है, आप वहीं से एक्सेस कर पाएंगे, अपनी इच्छा अनुसा, कि आपको receive करना है, या फिर 5 मिन बाद callback करना है, तो वो चीज हमें बहु साथ ही कमाल की upgrade पूरा total मैंने explain कर दिया, कि iOS में क्या-क्या upgrade देंगे मिलें, कि सारे highlights मैंने आपको बता दिये है, बागी वीडियो आपको पसंद आई, तो प्लीज इस वीडियो को like कर दिया करें, क्योंकि यार इतना जादा महनत लगता है, और आप लोग जब एक-एक like कर लगते हैं, तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, तो फटावर से वीडियो को like कर देगा, साथ ही चैनल पे आपने चैनल को subscribe कर लिजेगा, bell icon जो से प्रेस करें, क्योंकि इस तरह की upgrade अपडेट्स अगर आपको मेरे चैनल पे मिलती रहती है, और साथ ही आपका लिजेगा, तो बिल्कुल बे हीचक नीचे comment section में comment कर दीजेगा, तो मिलताओ के लिए विडियो में, आज के लिए धन्यवाद